लालची लकड़ारा एक छोटा सा जंगल था उस जंगल में बहुत सारे पक्षियां मिल जुलकर बढ़े ही प्यार से रहा करते थे एक बार एक तूनी चड़िया जंगल में घूम रही थी तो उसने देखा जंगल की एक साइड बहुत सारे पेड कटे पड़े हैं इन कटे हुए पेडों को देखकर टूनी चड़िया उस लकड़हारे चड़िया के पात जाके कहती है पैड़ए अगर इसे ही आप पेड काटते रहे तो कुछ दिनों में यह जंगल खतम हो जाएगा फिर लकड हारे ने उसकी एक ना सुनी और उसे भला बोरा करके भगा दिया देखते देखते कुछ दिनों में पूरा जंगल खतम हो चुका था एक एक करके जंगल के सारे पेड़ कट चुके थे अब जंगल में बस गर्मी धूल मिट्टी और कुछ सूखे पेड़ ही बचे हुए थे सारी चुड़ियोंने मिलकर लकड हारे चुड़िया को कहा तुम्हारी बगे से ही आज हमारा ये हाल है अगर तुम पेड़ नहीं काटती तो आज हमें ये दिन देगना नहीं पड़ता लकड हारा गल्ती मानते हुए कहता है मुझे नहीं पड़ता था कि ऐसा हो जाएगा करप्या मुझे शमा कर दें अब तो सूरी देवी ही इस गर्मी का कुछ कर सकते है मैं तब सूरी देव से सब मदद की गोहर लगाना शुरू कर दिया तब सूरी देव परकट हुए और कहने लगे मेरे हाथ में कुछ नहीं है मैं तो बना ही हूँ इसी काम के लिए मैं आप लोगों की कोई सहायता नहीं कर सकता करपियां आप लोग चिंता ना करे मुझे एक रहने लायक जंगल मिल गया है मेरे पीछे आए इतना सुनते ही सारे पक्षी तूनी चुडिया के साथ उस जंगल के लिए निकल पड़े वह जंगल बहुत साबसुत्रा और बहुत सुन्दर था फिर से सब वहां खुशी खुशी रहने लगे परन्तु कुछ दिन वाद वहां दुबारा पेड़ कटना शुरू हो गया था यह सब देखे वहां के मुखिया ने आरी पक्षियों को बुलाया और कहने लगा अगर यह लकड़ारा ऐसे ही पेड़ काटते रहा तो यह जंगल भी हमारे रहने लायक नहीं पचेगा चलो आज इस लकड़ारे को थोड़ा सबक सिखाते है और फिर गावालों ने कहा हाँ हाँ उसे मज़ा चकाना ही पड़ेगा पहले ही उसके मेंसे हमारा एक घर छोड़ गया दूसरा बोला उसे मार के जंगल से भगा देंगे फिर वहटूनी चिडिया ने कहा नहीं ऐसा कुछ नहीं करेंगे उसे एक बार अच्छे से समझा देंगे वह समझ जाएगा उसके बाद सारे पक्षी निकल पड़े लकड़ारे के पास पहुँचने के बाद गावालों ने बोला तुम पागल हो गए हो क्या पहले ही एक जंगल तुम खतम कर चुके हो अब इस जंगल के पीछे पड़े हो मुझे शमा कर दीजिये परन्तु मैं कर भी क्या सकता हूँ अगर मैं पेड नहीं काटूंगा तो अपने बच्चों को मैं कैसे खिलाऊंगा फिर तूनी चिडिया बोली तुम पेड काट रहे हो इससे हमें कोई आपत्ती नहीं है परन्तु अगर तुम एक पेड काट रहे हो उसके जगा दो पेड लगाओ फिर लकड हारा चिडिया बोला धन्यबाद आपने तो मेरी आखे ही कोल दी अब से मैं अगर एक पेड काटूंगा तो उसकी जगा दो पेड और लगाओंगा इसके बाद लकड हारा चिडिया हमेशा अगर एक पेड काटता तो उसकी जगा दो पेड लगाता था और जो पिछला जंगल था वहाँ पे जाके भी उसने पेड़ पोदे लगा कर अब बहुत प्यारा सुंदर जंगल बना दिया था इसके बाद सारी चिडियां खुशी-खुशी रहने लगे इस वीडियो से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें पेड़ नहीं काटने चाहिए और अगर हमें एक पेड़ काटते हैं तो उसके बदले द भोलना धन्यवाद